दोस्तों, आज के वीडियो में हम जानेंगे कि marrid joint को कैसे लगाया जाता है और वो भी हम आपको प्रैक्टिकल आज करके दिखाने वाले हैं। जो marrid joint होता है वो हमेशा केबल में यूज़ किया जाता है, तो आज हम आपको केबल में ही marrid joint को बनाने वाले हैं, क्योंकि अभी तक आपने वायर्स की सहायता से marrid joint को सीखा होगा, बनाया होगा, लेकिन आज हम आपको प्रैक्टिकल बताने वाले हैं। तो ये joint हमें क्यों लगाना पड़ रहा है, तो ये जो केबल थी वो हमारी एक स्कूल की केबल थी, तो उस पर लोड बहुत ज़्यादा होता है, तो उसके कारण ये जो केबल है वो पूरी तरह से जल गई थी, दो पार्ट में डिवाइड हो गई थी। इसीलिए अब हमें इसी केबल को यूज़ करना है, तो हमें इसमें marrid joint को लगाना पड़ेगा। अगर हम इसमें ट्विस्ट joint लगाएंगे तो वो joint है वो करंट को नहीं ले पाएगा और लूज़ हो जाएगा, तो जो केबल है वो हमारी दोबारा जल जाएगी, ख़राब हो जाएगी। और अगर हम इसमें marrid joint लगा देंगे तो ये जो करंट है वो आसानी से ये फ्लो करा पाएगी जो पहले करा रही थी, ठीक है। तो इसीलिए हमें यहाँ पर marrid joint को लगाना है। तो marrid joint लगाने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना होगा कि जो आपके वायर्स हैं, जो केबल के जो वायर्स हैं, यहाँ पर ये फोर कोर की केबल है, ठीक है। तो आपको इसका इंसुलेशन है वो कम से कम तीन से चार इंची तक छील लेना होगा, निकाल देना होगा। और उसके बाद इसमें आपको सेवन वायर्स मिलेंगे, ठीक है। तो उन वायर्स को आपको फैला लेना होगा, इस प्रकार से निकाल के फैला लेना होगा चारों साइड को। और उसके बाद जो इसका सेवन नंबर वाला वायर रहेगा, जो बीच में रहेगा, सेंटर में रहेगा, उसको आपको निकाल देना है, हटा देना है, ठीक है। आपको जो साइड वाले सिक्स वायर रहेंगे वो यूज़ करना है। तो इसी प्रकार से आपको सभी वायर्स, जो चार कोर की केबल है तो चारों कोर्स को आपको इसको इस प्रकार से निकाल लेना है, जो वायर्स हैं आपको फैला लेना है और उसके बाद जो आपका बीच वाला वायर रहेगा उसको निकाल देना है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए ये न्यूट्रल है, और जब भी आप joint लगाएं तो आपको याद रखना है कि जहाँ पर न्यूट्रल कनेक्ट है उसी को न्यूट्रल वायर में कनेक्ट करना है। ऐसा ना हो कि आपने न्यूट्रल में किसी फेस को कनेक्ट कर दिया है, ठीक है। तो ये गलती कभी नहीं करना है। और जब केबल को हम लगाते हैं, कनेक्ट करते हैं, तो केबल को इस प्रकार से सामने रखें कि ऊपर की साइड अगर रेड फेस है तो नीचे भी हमारा रेड फेस, उसके सामने रेड फेस आना चाहिए, दूसरे जो केबल का दूसरा हमारा पॉइंट है उसके, हमारे जो केबल के joint के पास हमारा जो केबल है एक दूसरे वायर के ऊपर नहीं चढ़ना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर अभी केबल को हम सही से मिलाएंगे कि कहाँ पर हमारा आर फेस आएगा, कहाँ पर वाई आएगा। तो इस प्रकार से आपको केबल को एडजस्ट कर लेना है। और उसके बाद आपको जो दूसरा एंड है उस पर भी आपको तीन इंची से लेकर चार इंची तक केबल को जो इंसुलेशन है वो निकाल देना है। और उसके बाद भी आपको इसी प्रकार से वायर्स को फैला लेना है चारों साइड। और इसके बाद जो इसका सेवन नंबर वाला वायर रहेगा उसको आपको निकाल देना है, ठीक है। ये वाला वायर है, हमने यहाँ इसको निकाल दिया है।
और अब जैसे हमारा रेड फेस है इस केबल का, तो रेड वाला वायर है वो हमें इस प्रकार से इससे टच करना है और उसके बाद जो वायर रहेंगे वो एक दूसरे को क्रॉस करेंगे, ठीक है। तो इस केबल के वायर जो है दूसरी साइड का, तो उसके दो वायर के बीच में इस केबल का एक वायर निकल जाएगा, तो ये हमारे एडजस्ट हो जाएंगे, दोनों बराबर बराबर हो जाएंगे, एक वायर ये एक वायर ये। और इसके बाद आपको जो वायर्स हैं वो सीरियल से, ठीक है, एक एक वायर को उठा के लपेटना है जो हमारी केबल है, और उसमें आपको इस प्रकार से लपेटना है जिससे जो आपका केबल है उस साइड को अगर हम इसको टाइट करेंगे तो केबल है वो कसना चाहिए, उसको केबल को लूज़ नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो इस प्रकार से देखिए आपको यहाँ पर एक एक वायर को लेना है और कोई भी वायर है वो एक दूसरे पर चढ़ना नहीं चाहिए, ठीक है। आपको सीरियल से उस वायर को लेके जाना है, थोड़ा थोड़ा ही घुमाना होगा आपको, हाफ राउंड ही करना है, तभी ये कनेक्शन है वो सही से बनेगा। और जितनी आपको केबल में ज़रूरत हो जो इंसुलेशन हटाने की, उतना आप इसको इंसुलेशन हटाएंगे, ठीक है। तो इस प्रकार से हमारा इंसुलेशन और हटेगा जिससे हमारे जो वायर्स हैं वो पूरी तरह से वहाँ पर फिक्स हो जाएं। और उसके बाद लास्ट में आपको प्लायर से इसको वहाँ पर फिक्स कर देना है, टाइट कर देना है। देखिए एक साइड हमने इस प्रकार से कर लिया है, अब हमें दूसरी साइड भी इसी प्रकार से करना है। तो ये जो वायर्स हैं उनको हमें यहाँ पर सेट कर लेना है पहले, और उसके बाद आपको देखना है यहाँ पर इस साइड टाइट हो रही है हमारी केबल, तो इसी साइड को हमें ये इस वायर को घुमाना है। देखना इस साइड टाइट होगी तो इसी प्रकार हमें इस साइड से वायर को एक एक वायर को उठा के और हमें लेके जाना है, उसके साइड में बगल में चलाते हुए ले जाना है, ठीक है। सीरियल से कोई भी वायर हमारा उस केबल जो दूसरा वायर है उस पर नहीं चढ़ना चाहिए, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको करना है, एक एक वायर को उठाना है और आपको सिर्फ हाफ राउंड ही करना है एक वायर का पहले, ठीक है। फिर उसके बाद दूसरे वायर का नंबर आएगा। और इसी प्रकार से आपको इंसुलेशन भी सेम जितना हमें ज़रूरत है उतना ही निकालें, आपको एक्स्ट्रा इंसुलेशन निकालने की भी ज़रूरत नहीं है वहाँ पे, तो आपको जितना लगे आप उतना उसको निकालेंगे, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको जो वायर्स हैं सीरियल से लेके जाना है। जब आप सीरियल से लेते हुए जाएंगे तो ये joint है उसमें बहुत ही अच्छी फिनिशिंग आएगी और जब कोई वायर आपका उस पर चढ़ेगा नहीं तो इसको आप अच्छे से टाइट कर सकते हैं, ठीक है। तो देखिए हमने प्लायर से इसको टाइट कर दिया है। अब आपको दो प्लायर लेना है, ठीक है। तो इसको और अच्छे से टाइट करना है क्योंकि ये अपोजिट डायरेक्शन में हमने इसको बेंड किया है, तो इस प्रकार से हम अपोजिट डायरेक्शन में दोनों प्लायर की सहायता से टाइट करेंगे तो ये वायर है वो बिल्कुल पूरी तरह से टाइट हो जाएगा और ये इसमें बिल्कुल भी लूजिंग नहीं रहेगी। और उसके बाद हमें इस पर अच्छे से टेप करना होगा कि ये जो इंसुलेशन है अच्छा बना ले, ठीक है। तो हमने इसके कम से कम वायर के तीन से चार राउंड लगाने हैं, जो हमारा टेप है तीन से चार राउंड लगाएंगे। इस प्रकार से हमें चारों वायर्स में कनेक्शन को कर लेना है, joint को बना लेना है। तो यहाँ देखेंगे आप, तो यहाँ पर देखिए जो केबल थी उसके जो वायर्स हैं वो आपस में एक दूसरे को क्रॉस नहीं कर रहे हैं। सीरियल से हमने कनेक्ट किया है, सामने सामने कनेक्ट किया है, तो ये जो वायर्स हैं वो आपस में किसी को भी क्रॉस नहीं कर रहे हैं। अब हम इस केबल को टाइट भी करेंगे तो ये आसानी से एक जगह फिक्स हो जाएगी और इस पर हम स्लिप चढ़ा के भी इसको सही से फिक्स कर सकते हैं।